Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQ students point. Guys, जैसे कि मैंने ये जो एक स्टूडेंट की स्टूडेंट डैशबोर्ड लॉगिन कर रखा है, ये एक B.A.Programme 5th Sem का स्टूडेंट है और इसका आप देख सकते हो online examination form for semester third और फिफ्थ यूजी 2021-2022 क्लिक है। आप लोगों के मतलब B.A.Programme के थर्ड सेमेस्टर और 5th Sem के स्टूडेंट्स का जो एडमिशन प्रोसेस है वो आज से स्टार्ट हो गया है। लास्ट डेट अभी नहीं आई है, तो आप लोगों को घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। आप इस पर क्लिक करना, क्लिक करने के बाद नॉर्मल सा आपको ये शो होगा, sole roll number and barcode डाल के सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपको इंस्ट्रक्शंस शो होंगी। इंस्ट्रक्शंस पे छोटा सा ऊपर एरो आ रहा होगा, एरो पे क्लिक करना, वहाँ पर एग्जामिनेशन और लॉग आउट का ऑप्शन शो होगा, उस पर आप एग्जामिनेशन पर क्लिक कर देना। एग्जामिनेशन पर क्लिक करने के बाद आपके पास आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा, जिसके अंदर आपको अपने 5th Sem या फिर 3rd Sem के सब्जेक्ट्स को सेलेक्ट करना है और उसके नीचे जो बाकी सब्जेक्ट्स दिए गए हैं, इन केस उसके अंदर आपको इम्प्रूवमेंट या ई आर का पेपर फिल करना है तो आप उस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। चाहे वो आपके किसी भी सेमेस्टर में हो, वो पेपर अभी ही फिल किया जाएगा। नीचे आई हैव अंडरटेकन पे करने के बाद सेव कर देना। देन वो सेव होने के बाद व्यू का ऑप्शन आएगा, आप उसको व्यू करेंगे, उसके बाद ही आपका पेमेंट का ऑप्शन आएगा। ये आपका इस तरीके से फॉर्म जो है वो फिल हो जाएगा, ठीक है। अब आती है मेन ये बात कि आपका फॉर्म फिल नहीं हो रहा है या लिंक शो नहीं हो रहा है। देखिए, इसके लिए मैं बोलूँगी कि आप लोग साइबर कैफ़े का यूज़ करो, क्योंकि जो चीज़ आप मोबाइल पर नहीं कर सकते हैं वो साइबर कैफ़े से बहुत ईजिली हो जाएगा। जिन भी बच्चों को मैंने ये रिकमेंड करा कि आप साइबर कैफ़े से करो, तो उन स्टूडेंट्स का एडमिशन हो चुका है, ठीक है। ये रही आपके एडमिशन की बात। तीसरी बात है फ़ी रिसिप्ट वाली। कुछ बच्चों की फ़ी रिसिप्ट ब्लैंक शो हो रही है, कुछ बच्चों की, अ, फ़ी रिसिप्ट शो हो रही है लेकिन उसके अंदर सब्जेक्ट्स शो नहीं हो रहे, कुछ बच्चों की फ़ी रिसिप्ट ही शो नहीं हो रही है। तो देखो, मैं आप लोगों को ये बोलूँगी कि परेशान मत हो। अगर आपकी ट्रांजैक्शन आईडी का नॉर्मली आपका पैसे कट होने का मैसेज आ गया है, चाहे वो साइबर कैफ़े वाला करे या आप खुद करो, तो इस बात को लेकर आप तसल्ली से हो जाओ कि हाँ, मेरा एडमिशन हो चुका है। फ़ी रिसिप्ट 24 आवर में जनरेट होती है, वो आपको 24 आवर्स के बाद ही मिलेगी। 24 आवर्स से ज़्यादा भी आवर्स लग सकते हैं, तो प्लीज़ आप लोग पैनिक मत हो कि मैम मेरी फ़ी रिसिप्ट नहीं आई है या मैंने एडमिशन कर लिया, ये डाउट आ रहा है, वो डाउट आ रहा है, ठीक है। आप नॉर्मल से अपना एडमिशन करो। फ़ी रिसिप्ट और एडमिशन के रिगार्डिंग मैंने आपके डाउट्स क्लियर कर दिए। इनकेस कोई और डाउट आ रहा हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स या टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.